हैलो एवरीबन वेल्कम टू माई चैनल तो आज की इस वीडियो में हम 11 से 12 साल की लड़की के लिए सलवार सिलना सिकाएंगे तो चली वीडियो को सुरू करते हैं तो यहां पर हमने सबसे पहले कली को लिया है और इसकी सीधी साइट उपा रखी है फिर हमने पाट को लिया है और जो पाट की सीधी साइट है वो हमने नीचे की तरफ रखी है तो इस तरह से आदा अंच का माजन छोड़के यहां पर एक सीधी सिलाई लगाएंगे और दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने इसकी कटिंग करी थी तो अगर आप लोग उने कटिंग की वीडियो नहीं द देखिए तो आप लोग देख सकती है इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा ठीक है तो यहां पर हमने सिलाई लगा दी है अब हम इसको सीधा रखेंगे और यहां पर दूसरी कली को लेंगे इसकी भी हमें सीधी साइट नीचे की तरफ रखनी है और यहां पर एक सी तो यहां पर हमने एक पार्ट में दो कली को सिलिया है अब हम यहां पर आसन से लेंगे और सेम इसी तरीके से हमने दूसरा पल्ला तयार करा है इसमें भी हमने एक पार्ट में दो कली सिलिया है तो इसकी सीधी साइट नीचे की तरफ रखेंगे और यहां पर आदांच का जन्चोड के आसन से लेंगे तो देखी इस तरह से हमने आसन को सिल लिया है इसमें हमें पीछे की तरफ दो पलेटे सिल लेनी है पहली वाली पलेट का डारेक्शन हम अपनी तरफ रखेंगे और दूसरी वाली पलेट का डारेक्शन भारत की तरफ रखेंगे और यहां पर एक सिलाई लगाएंगे तो यहां पर हमने दो पलेटे सिल लिए इस तरह से अब हम यहाँ पर दूसरा भी आसन सिल लेते हैं इसमें भी हमें दाफ सिलाई लगानी है तो यहाँ पर हमने दूसरे आसन को भी सिल लिया है तो अब हम बेल्ट को तयार करेंगे तो जो हमारा दो इंच का मारजन है उतना हमें फोल्ड करना है और फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे तो देखी इस तरह से हमने बेल्ड को भी सिल लिया है देखी ये वाला हिस्सा मारा आगे की तरप आएगा ऐस दूसरा वाला हिस्सा मारा पीछे की तरफ रहेगा तो अब हम क्या करेंगे यहां पर आठ इंच पर जो कट लगा है तो यहां से हम क्या करेंगे पलेटे भरेंगे आगे की तरफ तो अब हमें यहां पर पीछे जो हमने कट लगाया है पीछे आले आसन के लिए तो यहां से इसको इस तरह से मिलाएंगे इस बाले कट से दूसरे कट तक हमें पीछे की तरफ एक भी पलेटे नहीं डाल लिए ठीक है तो इस तरह से एक सीधी सिलाई लगाएंगे तो यहां पर हमारा दूसरा कट आ चुका है अब हम यहां पर सिलाई को लिकाल देंगे और यहां से पलेटे डालना शुरू करेंगे तो सबसे पहले हम पिलेट का डारेक्शन बाहर की तरफ रखेंगे तो इस तरह से हमें पलेटो को सिल लेना है ठीक है कि गर रखेंगे तो यहां पर हमारा आशना चुका है तो अब हम क्या करेंगे पिलेट का डारेक्शन चेंज कर देंगे अब हम यहां पर पिलेट का डारेक्शन अपनी तरफ रखेंगे तो यहां पर हमने पिलेटों को सिल लिया है तो अब हम क्या करेंगे शलवार को इस तरह से नाप लेते हैं तो देखी हमारी जो बेल्टों जो सलवार का गेर है वो एक बरावर बैठ रहा है तो अब हम्यापर पूरी गुलाई में सिलाई लगा लेते हैं झाल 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 तो यहाँ पर हमने बेल्टों को सिल लिया है देखी आगे की तरफ हमारी पलेटें आई हैं पीछे की तरफ हमने एक भी पलेट नहीं डाली है तो अब हम इसमें दापसिलाई लगाएंगे तो यहाँ पर हमने दापसिलाई को भी लगा लिया है देखी आप लोग देख सकते हैं तो अब हम क्या करेंगे पहुँचे तयार करेंगे तो सबसे पहले हमें कपड़े को इस तरह से फोल्ड करना है यहाँ पर हम तिरचे में कटिंग करेंगे तो यहाँ पर हम पहुँचे की चोणाई 6 इंच लेंगे और एक इंच का हमें मारजल लेना है तो यहाँ पर हम तिरचे में 7 इंच पर कटिंग करेंगे और यहाँ पर हमने बुकरम की पट्टी लिया है इसकी चौणाई हमारी डेड़िंच है तो अब हम इसको कपड़े पर इस तरह से सिल लेते हैं यहाँ पर हमने पट्टी को सिल लिया है अब हम यहाँ पर सलवार को लेंगे और सलवार को सीधा रखेंगे फिर हम यहाँ पर इस तरह से इस पट्टी को भी रख लेंगे इसके उपर और आदांच का माजन चोड़के यहाँ पर सिलाई लगाएंगे तो देखी इस तरह से हमने सिलाई को भी लगा लिया है अब हम इस पट्टी को उल्टी तरफ से फोल्ड करेंगे और बिल्कुल किनारे पस सिलाई लगाएंगे तो यहाँ पर हमने सिलाई को लगा लिया है इसमें हमें डिजाइन बना लेनी है तो देखी इस तरह से हमने डिजाइन को भी बना लिया है और सेम इसी तरह के से हमने दूसरा पॉँचा तयार करा है अब हम इसको बराबर रखेंगे और यहाँ पर हम पॉँचे की चोणाई छेंच रखेंगे तो छेंच पर हमें सिलाई लगानी है एक पॉँचे से दूसरे पॉँचे तक हमें सिलाई को लगा लेना है ठीक है हमें सिलाण पर रुचे से जाल प्रफेंगे तो यहां पर हमने सिलाई को भी लगा लिया है और इस तरह से हमारी जो सिल्वार है वो सिलकत त्यार हो गई है इस सिल्वार हमने 11 से 12 साल की लड़की के लिए बनाई है तो दोस्तों अमेर करती हूँ कि ये वीडियो आपको जरू पसंद आई होगी पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूले और बैलाकन को भी दबा दें जिससे हमारी आने बाली वीडियो आप तक पहुं सके और मैं मिनती अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई आखी तक वीडियो देखने के लिए ठाइंक्यू